जय माँ मरी आप सभी को, मरी माँ सदा सहाय। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं, चौवन साल बाद आठ अप्रैल अमावस्या के दिन पूर्ण सूर्य ग्रहण पड़ रहा है। सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण या कोई भी ग्रहण हो, इस समय देवी देवता अपनी ऊर्जा की चरम सीमा पर होते हैं और अगर इनके मंत्रों की ऊर्जाओं को जगाया जाए या प्रत्यक्ष किया जाए या अर्ध प्रत्यक्ष किया जाए या सिद्धि की जाए तो ये चैतन्य अवस्था में आकर के आपके लिए काम करते हैं और कार्य करते हैं। अब कई लोग पूछ रहे थे कि भारत में यह ग्रहण नहीं दिख रहा है तो क्या हम इस कोई भी जाप करेंगे तो हमें इसका फल मिलेगा? अवश्य मिलेगा। इसका कारण यह है, आप जिस पृथ्वी पर रह रहे हैं वो पृथ्वी पर सूर्य ग्रहण पड़ रहा है, तो उसमें भारत, अमेरिका, यूरोप या चाइना इस चीज़ को नहीं देखा जाता। इसलिए कोई भी मंत्र जाप आप ग्रहण में कर सकते हैं और उसका फल ज़रूर मिलेगा, वो भारत में हो अथवा ना हो। अब आते हैं कि इस सूर्य ग्रहण में अमावस्या के दिन आपको जो मंत्र विधि विधान दिया जाएगा वो माँ बिजासन का है। माँ बिजासन एक उग्र कोटि की भरभरा शाबर मंत्र में चलने वाली एक देवी है। हालांकि ये देवी ग्रामीण तंत्र में, भरभरा शाबर मंत्र में, छत्तीसगढ़ी और अन्य तंत्रों में बहुत प्रचलित है। इनके मंत्रोच्चारण से और इनकी शक्तियों से आप सारे कार्य सिद्ध कर सकते हैं। तंत्र मंत्र की बाधा निवारण करना, चौकी लगाना, मंत्र को भेजना, क्रिया भेजना, तांत्रिकों से काट करवाना, ये सारी चीज़ें इनके द्वारा की जाती है। अब इसका विधि विधान ध्यान से समझिएगा। सर्वप्रथम आपको माँ बिजासन के एक चित्र की आवश्यकता होगी और उस चित्र को आपको एक बाजोट पर स्थापित करना है और लाल चोला, लाल चुनरी, लाल चूड़ियाँ और जो श्रृंगार का सामान आता है लाल, वो आपको लेना है। एक लाल तूस का कपड़ा, जिसको कच्चा तूस बोलते हैं या सूती कपड़ा बोलते हैं, वो आपको लगेगा। मौली धागा लगेगा, दो नारियल लगेंगे आपको, कुमकुम, हल्दी की गांठ, थोड़ा सा अक्षत चावल, रोली, दो दिए, सरसों का तेल, केवड़े का इत्र, लाल आसन, रुद्राक्ष की माला, धूप दीप अगरबत्ती, ये सारी चीज़ें, और हो सके तो लाल फूल और सवा मुट्ठी गेहूं, ये आपको लगेंगे। सवा मुट्ठी गेहूं आपको लेना ही पड़ेगा, ये अति आवश्यक है। ध्यान रहे कि वो गेहूं गंदा ना हो, घुन ना लगी हो, खराब ना हो। नया आप जा कर के बाज़ार से लेकर के आ सकते हैं। सर्वप्रथम आपको बाजोट लगाना है, देवी का चित्र स्थापित करना है, धूप दीप अगरबत्ती करनी है। धूप दीप अगरबत्ती करने के तत्पश्चात आपको एक दक्षिण मुखी दिया सरसों अथवा कच्चे तिल के तेल का आपको प्रज्वलित करना है और दूसरा दिया चार मुखी तेल का आपको प्रज्वलित करना है। जिस डायरेक्शन में आपको बताया जाएगा उसी डायरेक्शन में आपको बैठना है और उसके बाद आपको जल से संकल्प कर लेना है। ये जो विधि विधान मैं दे रहा हूँ पूरा सात्विक है, कोई भी इसमें तामसिक चीज़ नहीं रहेगी। इसमें तामसिक चीज़ जो बलि के रूप में दी जाएगी वो नींबू, नारियल, जायफल, लौंग की रहेगी। आप चाहें तो इसमें कोई फल भी रख सकते हैं, लेकिन नींबू आपको जो चूज़ करना है उसमें दाग, चट्टे ये सारी चीज़ ना हो। और लौंग जो आप लेंगे वो हमेशा याद रहे, वो फूल वाली लौंग ही रहे, क्योंकि इसमें जो आपको गुप्त प्रयोग दिया जाएगा वो माँ बिजासन की शक्ति को चलाने के लिए दिया और लौंग चलाने के लिए आपको दिया जाएगा। जैसे दिया को झूले में जनेऊ डाल करके चलाया जाता है, वो दिया राइट और लेफ़्ट घूमता है, येस और नो में आंसर देता है, उस शक्ति का आपको इसका प्रयोग दिया जाएगा और लौंग चिपकाने का तरीका आपको इसमें बताया जाएगा। उसके बाद आपको जल से संकल्प कर लेना है। जल से संकल्प करने के तत्पश्चात आपको सात बार गणेश मंत्र पढ़ना है, सात बार शिव जी के मंत्र पढ़ना है और सात बार भैरव जी के मंत्र पढ़ना है। और आपको उसके बाद तत्पश्चात तीन माला शाबर, जो कि भरभरा मंत्र शाबर रहता है, वो आपको माँ बिजासन का मैं देने वाला हूँ, वो भरभरा शाबर मंत्र करना है। जब आप तीन माला भरभरा शाबर मंत्र कर लेंगे तो उसके बाद आपको कंडा और देसी घी लेना है। याद रहे देसी घी में कोई मिलावट ना हो, जितना शुद्ध आप ला सके उतना शुद्ध लाएं और देसी घी की 27 बार मंत्रों की आहुति डालनी है। जैसे ही आप 27 बार आहुति डालेंगे और वचन लेंगे देवी से कि मैं इस इस कार्य के लिए आपको सिद्ध किया हूँ, चाहे तंत्र मंत्र से या आपकी कोई मनोकामना पूर्ण नहीं हो रही है या कोई व्यापार बाधा या जो भी नौकरी बाधा रुकी हो, तो वो अवश्य ही पूर्ण होगी और आपको देवी की कृपा प्राप्त होगी। इसमें रुद्राक्ष की माला चलेगी और माला जो रहेगी, क्योंकि बिजासन माई है, बिजासन माई मतलब हर चीज़ की बीज, मतलब हर चीज़ की उत्पत्ति करने वाली माँ आदि शक्ति जगदम्बा का रूप है वो। तो हर चीज़ की उत्पत्ति मूलाधार चक्र से ही होती है। तो आपको जो माला चलेगी वो मूलाधार चक्र से ही चलेगी। मूलाधार चक्र से आपको माला चलानी है। लाल आसन रहेगा आपका, लाल वस्त्र रहेंगे आपके। और टीकने का मैं तरीका पहले भी बता चुका हूँ कि कैसे टीकना है, फिर से बता देता हूँ। पहले सर पे जो माथा होता है, उसके बाद कानों पर, कानों के नीचे, दोनों शोल्डर पर, एल्बो पर, फिर हाथों पर, स्तन पर माता के, फिर कमर पर, उसके बाद घुटनों पर, उसके बाद आपको पैरों पर टीकना है, तिलक करना है। उसके बाद आप जब तिलक कर लेंगे, धूप दीप अगरबत्ती सारी चीज़ कर लेंगे, आप मंत्रों का जाप कर लेंगे, 27 बार आहुति डाल लेंगे और माता से वचन ले लेंगे। उसके बाद आपको दिया में उनको चलाना है। दिया में आपको चलाने का तरीका बताया जाएगा, लौंग में चलाने का आपको तरीका बताया जाएगा। उस तरीके से आप उस शक्ति को चला सकते हैं, वहाँ भी ले सकते हैं गेहूं के दानों से, और हर चीज़ लेकर के आप अपने कार्य सिद्ध कर सकते हैं। अब आते हैं कि इसका जो मंत्र है वो आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर डला हुआ है, उसकी एक छोटी सी दक्षिणा राशि रखी गई है, जो कि माता मरही के मंदिर निर्माण हेतु रखी गई है। और वो मंदिर निर्माण की राशि आप दे करके दक्षिणा स्वरूप इसका मंत्र प्राप्त कर सकते हैं। मंत्र गुप्त रहेगा, मंत्र आप किसी को बता नहीं सकते, अगर बताएंगे तो वो खंडित हो जाएगा, क्योंकि वो मंत्र यूट्यूब पर, नेट पर नहीं मिलेगा। गुप्त और जटिल शाबर मंत्र काफ़ी पुराना। तो आशा करूँगा आपको जानकारी पसंद आई होगी। जय माँ मरही।